वीवर आप उपने परसन को विजुलाइज करें और मैं आपके और आपके परसन के लिए कांट स्पिट करता हूँ I feel कि आपके परसन के अंदर आपके लिए बहुत ही गहरी फिलिंग्स हैं वो फिलिंग्स इतनी गहरी हैं कि कभी-कभी उनको अपनी ही फिलिंग्स से डर लगने लग जाता है कि कहीं बाद में ये प्रॉब्लम ना बन जाए कनेक्शन में I see वो अभी भी आपकी क्यार करते हैं शायद आपको नहीं पता लेकिन आपका परसन आपके सोशल मीडिया से ये जानने की कोशिश करता है कि आप कैसे हैं या फिर किसी से पता लगाने की कोशिश करते हैं कि आप ठीक तो हो या नहीं कहीं न कहीं वो अभी भी आपको चाहते हैं I can sense कि अभी आप दोनों काफी यंग हैं और अपने dreams pursue करने की कोशिश कर रहे हैं आप दोनों का ही focus अभी अपने career को लेकर है I can feel कि आपका person इतना खूल नहीं पाते किसी के सामने इसने भी वो आपसे वो सब नहीं कह पाई जो कहना चाते थे उनके लिए उनकी life stable रहना बहुत matter करती है और वो फिलाल इसी में लगे हुए हैं I can also see कि आप उनके साथ काफी kind से अपने उनको काफी support करा उनके मुश्किल दौर में आप हमेशा उनके साथ खड़े रहे और वो कही न कहीं आपसे opposite है उनके लिए अपनी ego और pride बहुत matter करती है One thing for sure कि वो आपको काफी पसंद करते है उनके दिल में जो जगह आपकी है वो किसी और की नहीं है और वो आपके बारे में सोचते रहते है बट all in all अभी उनका पूरा focus खुद को आगे बढ़ाने को लेकर है इसलिए वो किसी और चीज़ पर focus नहीं कर पा रहे कहीं ना कहीं उन्होंने अपना future आपके साथ सोच रखा है अंदर यंदर उन्होंने पूरी planning कर ली है आपके पास आने की इसलिए वो जल्दी settle होने की कोशिश कर रहे है क्योंकि उनके हिसाब से एक बार वो settle हो जाए फिर उसके बाद ही वो दूसरी चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे आपका person काफी logical mindset का है उनको ऐसा लगता है कि अगर हमें मिलना होगा तो हम जरूर मिलेंगे इसलिए उनके उपर फैमिली साइट से भी काफी pressure है उनके decisions का उनकी life पर बहुत प्रभाव पढ़ता है इसलिए वो काफी सोस समझकरी कदम उठाते है कही न कहीं I feel कि आपका person अभी recovery mode में है इस connection में उनको काफी disturb किया है इसलिए वो भी time चाहते हैं पुराने जखमों को भरने का एगेटा वाइप कि आपके person की family में कोई बिमार था या कोई उनसे बिछड गया या यहां काफी लड़ाईयां होती थी जिसका उन पर काफी बुरा प्रभाव बड़ा है I feel like उनको anxiety हो जाती है वो इस कश्मकश में उलचकर रह जाते हैं कि उपनी family को संभाल ले या खुद को It's like आपके person के काफी बड़े सपने हैं जिनको उन्हें पूरा करना है लेकिन उनके परिवार की तरफ से उनको कोई support नहीं मिला किसी ने उनको समझा नहीं life में सभी ने उनको हलके में लिया ये एक और reason है उनकी life में instability होने का और वो इस से बाहर निकल कर इस connection को pursue करना चाहते हैं क्योंकि at the end उनके फैसले उनके हैं उनकी चाहें उनकी I get a vibe कि आपके person का nature controlling है उनको सब कुछ control में रखना अच्छा लगता है उनकी इस behavior से आपके connection में काफी problems भी आई and if वो उपने behavior को change कर लेते हैं तो एक connection ठीक हो जाएगा जो कि I fail वो ज़रूर करेंगे कहीं न गहीं आपका person आपके पास आने की कोशिच भी करता है लेकिन रुख जाता है उनको ऐसा लगता है कि वो भी जिस condition में है उस condition में आप उनको accept नहीं कर पाऊगे यह situation उनके हिसाब से जैसी चलने चाहिए वैसी नहीं चलेगी इसलिए वो थोड़ा रुख जाते हैं I can also see कि आपका person आपको पूरी तरह से अपनी life में लाने से कत्रा रहे थे क्योंकि उनको डर था कि कहीं वो आपका दिल न तोड़ते या कुछ ऐसी problems ना खड़ी हो जाए जिससे उनके career में रुखावाट आए इसलिए उन्होंने काफी secrets भी रखे आपसे आपकी भलाई के लिए या इस connection की भलाई के लिए and अब वो कहीं न अगई अपने फैसलों को सोच कर परिशान होते हैं उनको guilt होता है और वो सोचते हैं कि काश वो खुद से कभी आपको बता पाएं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया I get a vibe कि वो daydreaming करते हैं आपके बारे में और वो चाहतें भी हैं कि वो इसे control करें लेकिन universe उनको ये समझाने की कोशिश कर रहा है कि आप control नहीं कर सकते जिन्दगी में बहुत सारी चीज़े ऐसी होती हैं जो इनसान के बस में नहीं होती मैं cards को clarify करता हूँ तब तक आप proper energy exchange के लिए से रेडिंग को like कर दे और personal reading के आप मुझे ओपर देख रहे हैं WhatsApp नंबर पर approach कर सकते हैं I strongly feel कि आप उनके साथ काफी open और frank थे अपने काफी time devote के इस connection पर लेकिन आपका person उतना open नहीं हो पाया आपके सामने वो ready नहीं थे पूरा open होने के लिए and इस कश्म कश्मे उलच कर उन्होंने आपको अपनी जिन्दगी से बाहर निकाल दिया क्योंकि उनको ये डर था कि वो आपकी तरह कभी नहीं बन पाएंगे जैसे आपकी energy इतनी cheerful और frank है विसी उनकी नहीं हो पाएगी और इससे वो डरते भी थे कि कहीं आप ही उनको छोड़के ना चले जाओ और उनकी pride हर्ट ना हो सिरफ अपनी pride को बचाने के लिए उन्होंने खोदी आपके लिए दरवाजे बंद कर दिये बट अब उनको कहीं ना कहीं इस चीज़ का पश्तावा है कि उन्होंने ऐसा क्यों किया अब वो चाहते हैं कि भगवान ही इस connection को ठीक करे या कोई divine energy आके सारी problems को दूर कर दे जिससे connection improve हो I can see कि वो आपको भी अपने career में आगे बढ़ता देखना चाहते हैं और वो ये उमीद करते हैं कि आगे जाके जब आप दोनों settle हो जाएंगे या आपकी life stable हो जाएगे तब आप जिन्दगी के किसी मुकाम पर आके टकराएंगे और मिलेंगे लेकिन अंदर ये अंदर वो चाहते हैं कि वो अभी आपसे मिलें अभी आपसे बात करके सब ठीक करें I can strongly sense कि कोई ऐसा दिन था जो आप दोनों ने share किया जो आप दोनों के लिए ही काफी special था कोई ऐसा दिन जब आप दोनों बहार हो या पहली बार एक दूसरे से मिले हो जिसको याद करके वो आज भी उदास होते हैं और चाहते हैं कि वो दिन वापस आ जाए It's like उनको पुरानी यादे सताती है अभी उनका perspective काफी change हुआ है चीज़ों को लेकर उनकी life में friends हैं ऐसे जिनके तो उनको पता लग पाया है कि open होना, frank होना कितना important है किसी भी bond में इसलिए वो चाहते ही हैं कि अब आपके सामने open हुआ जाए आपको सभी बाते बताई जाए उनकी जिनकी जिन्दगी में क्या चल रहा है आपको पूरी तरह से उनकी life में लाया जाए इसलिए वो अपने friends से ideas लेते रहते हैं कि कैसे pursue करना है ये कैसे चीज़ों को आगे बढ़ाना है इक्वल हो जाए आप उनको आगे चल के कम ना समझें ऐसी उनकी इच्छा है इसलिए वो अपने उपर काम कर रहे है I do feel कि आपका person काफी spiritual भी है उनको कही ना कही hope है कि चीज़े सही time पर ही ठीक होंगी उनको ऐसा भी लगता है कि अगर आप खुदी उनके पास चल कर आ गए तो उनको समझ नहीं आएगा कि कैसे react करना है कैसे handle करना है इसलिए वो time चाहते हैं कि वो खुदी आपके पास आए और आपसे apologize करें उनको ऐसा लगता है कि अब वो mature हो गए है पहले वो काफी young थे उनको चीज़े समझ में नहीं आते थी इसलिए उनके हिसाब से सही timing जल्द आने वाली है जब वो आपको approach करने आएंगे वो ये भी सोचते हैं कि आप उनसे कई ज़्यादा गुना mature हो गए होंगे and अब आप दोनों ready होंगे इस connection को आगे तक लेकर जानने के लिए I feel कि आप उनके लिए बहुत important हो and वो दिल से दुआ करते हैं कि आप से जल्द मुलाकात हो और चीज़े ठीक हो जो कि I know जल्द होंगी मैं Oracle of the Fairies की मदद से यूनिवर्स आपको एडवाइस पूच होंगा देखते हैं यूनिवर्स आपको अचकी आइडवाइस करना चाह रहा है Transformation Transformation फिर ही आपको अपनी life में हो रहे changes जो कि आपनी भलाई के लिए हैं उनकी तरफ सिरिंडर करने के लिए कह रही है आप either अभी transform हो रहे हो या होने वाले हो आईसी ये change challenging होने के साथ-साथ exciting भी होने वाला है जहां आप खुद में नए changes देखोगे जो भी आपकी life के current हलाद है know that वो भी आगे आपकी betterment के लिए transform होने चाह रहे हैं ये transformation फिर ही आपको remind करना चाहती है कि ये change आपकी imagination से भी ज़्यादा amazing हो सकता है क्योंकि जब आप actually natural processes की तरफ लिट को incident कर दोगे तो आपको अपनी life का एक beautiful aspect experience करने को मिलेगा क्या होता है कि कई बार लोग change से खबराते हैं बट अगर आप willingly ये change अपनी life में accept करोगे तो उसका बहुत ही positive impact आपसे जुड़े आपके आसपास लोगों पर भी होगा ये transformation fairy सिरफ तीन शब बोलना चाहती है allow, trust and flow इस transformational change को allow करो उस change के process को trust करो इन इस energy को अपनी life में flow होने दो वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं जाने screen पर show हो रहे हैं इस next tarot read में पेट personal leading के लिए आप मुझे ओपर देख रहे WhatsApp नंबर पर अपर अपर रोच कर सकते हैं मैं मिलता हूँ आपसे दुबार अगली tarot reading में Till then, bless you